सब्सक्राइब कीजिए Caringyouonline Hindi channel को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन इसी तरह की हेल्थ और beauty tips रेगुलर बेसिस पर देखने के लिए।
और आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी की मसाज क्रीम जो आप बड़ी ही आसानी से अपने घर पर बना सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं कभी भी अपने चेहरे की मसाज करने के लिए। और इसके इतने सारे फ़ायदे हैं, इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये कि शायद ही स्किन रिलेटेड कोई ऐसा फ़ायदा हो जो इससे ना आपको मिले। आप इसे एक फ्रूट मसाज क्रीम भी कह सकते हैं और ख़ास तौर पर जब हमारी स्किन बहुत ज़्यादा डल दिखने लगती है, किसी तरह का ग्लो उस पर नहीं दिखता है, तो उस केस में ये मसाज क्रीम आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाने वाली है। इंस्टेंटली आपकी स्किन को टोन करेगी, रंग को एक से दो टोन हल्का करेगी, दाग धब्बों को कम करेगी और एक बहुत ही अच्छा ग्लो आपकी स्किन पर ऐड करेगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस मसाज क्रीम को बनाना। अब इस मसाज क्रीम को बनाना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ। और इसको बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए पोटैटो पेस्ट। तो एक चम्मच मैं लूँगी पोटैटो पेस्ट, इसके बाद मैं लूँगी करीब एक ही चम्मच एप्पल पेस्ट, इसके बाद अगला इंग्रेडिएंट मैं लूँगी एक ही चम्मच पपाया पेस्ट। अगली चीज मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच मौसम्बी का पेस्ट। अगर मौसम्बी अवेलेबल नहीं है तो आप ऑरेंज पेस्ट ले सकती हैं। अगर ऑरेंज भी अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें अंगूर या ग्रेप्स का पेस्ट ले सकती हैं। और अगर ये सभी अवेलेबल नहीं है तो आप टमाटर का गूदा या सिंपली टमाटर का पेस्ट बनाकर भी इस मसाज क्रीम में ऐड कर सकती हैं। तो जो भी ऑल्टरनेटिव्स मैंने आपको बताए हैं उनमें से जो भी आप ले रहे हैं उसका एक चम्मच पेस्ट इसमें मिला लें। अब ये सारी चीजें इस बॉल में आ चुकी हैं, इनको आपस में अच्छी तरह से मिला दें और ये आपकी एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी की फेस मसाज क्रीम बनकर तैयार है। यहाँ पर एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगी कि वो लोग जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, वाकई में बहुत ज़्यादा ड्राई है, तो वो लोग इसमें आधी चम्मच हनी भी ऐड कर सकती हैं, क्योंकि हनी भी one of the best ingredient माना जाता है स्किन को नरिश करने के लिए, मॉइस्चराइज करने के लिए। साथ ही ये आपके स्किन टोन को भी हल्का करती है, तो इसके गुण बढ़ेंगे ही, कम नहीं होंगे। तो ये हमारी मसाज क्रीम बनकर बिल्कुल तैयार है यूज करने के लिए। अब इसको यूज कैसे करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इसको यूज करने के लिए सबसे पहले अपने चेहरे को धो लें, हल्के गुनगुने पानी से धोएंगे तो ज्यादा अच्छा है। और अगर, अ, किसी गर्म पानी में टॉवेल या कॉटन के कपड़ों को डुबो कर फाइव मिनट के लिए उसको अपने चेहरे पर रखते हैं तो वो सबसे ज्यादा अच्छा है, क्योंकि इससे आपके चेहरे के पोर्स खुल जाएंगे। और इसके बाद जब आप ये क्रीम अपने चेहरे पर अप्लाई करते हैं तो इसका जो एक्सट्रैक्ट है वो अच्छी तरह से आपके चेहरे में अंदर तक जाएगा, पोर्स में अंदर तक जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे आपको मिलेंगे। तो करीब 5 मिनट से लेकर 4 मिनट्स और मैक्सिमम 15 मिनट तक भी आप इस फेस मसाज क्रीम से अपने चेहरे की मसाज कर सकती हैं। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो सिर्फ 5 मिनट के लिए इसको अपने चेहरे पर यूज़ करें। और एक और बात जिसका आपको बहुत ध्यान रखना है वो ये कि बहुत तेज़ी से आपको इसको अपने चेहरे पर नहीं रगड़ना है, अपने हाथों का मूवमेंट बहुत हल्का रखना है, जेंटल रखना है, जिससे कि किसी तरह के रैशेस आपकी स्किन पर ना हो। जब 5 से 10 मिनट या मैक्सिमम 15 मिनट आप इससे अपने चेहरे की मसाज कर चुके हो तो इसके बाद फिर हल्के गुनगुने पानी से दोबारा अपने चेहरे को धो लें और आपको लगे तो फिर इसके बाद हल्का सा बेसन लेकर अपने चेहरे पर रगड़ कर हल्के हाथों से उससे अपना चेहरा धो सकते हैं, जिससे कि आपका चेहरा साफ हो जाएगा और बहुत अच्छे क्लीनिंग इफेक्ट आपको अपने चेहरे पर दिखेंगे। तो ये तो बात हुई इसको यूज करने की। इसके अलावा भी अभी कुछ दिन पहले मैंने आपके साथ एक बहुत अच्छी क्वालिटी का स्क्रब शेयर किया था। अगर वो स्क्रब आपने बनाया है, वो वीडियो आपने अगर अभी तक नहीं देखा है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, उसको जरूर बनाकर रखिए, जरूर यूज कीजिए क्योंकि वो काफी फायदेमंद है। तो उस स्क्रब में भी आप ये फेस मसाज क्रीम मिक्स करके एक फेस पैक की तरह यूज कर सकती हैं। मीन्स पहले 5 से 10 मिनट हल्के हाथों से अपने चेहरे की मसाज कर लें और उसके बाद फिर उस स्क्रब में इस क्रीम को मिलाकर पेस्ट बना लें और अगले 15 मिनट तक अपने चेहरे पर लगा कर रखें और फिर देखें इतने कमाल के रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं, इतना अच्छा इफेक्ट आपकी स्किन पर दिखने वाला है, इतनी अच्छी ग्लो और ब्राइटनिंग इफेक्ट आपको दिखने वाले हैं कि, कि मार्केट का कोई भी फेशियल उसके आगे फेल होगा। तो ये तो थी आज की एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी की फेस मसाज क्रीम जो कि 100% नेचुरल है, हर्बल है और किसी भी स्किन टाइप के लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे फीमेल हो, मेल हो, किसी भी उम्र के हो, इस मसाज क्रीम को यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरह का कोई रेस्ट्रिक्शन इसको यूज़ करने में नहीं है और वीक में 2 से 3 बार तक या मैक्सिमम 4 तक भी आप इससे मसाज कर सकते हैं। अगर आप इसको फ्रेश बनाते हैं और फ्रेश यूज़ करते हैं तो वो सबसे ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि फ्रूट्स में कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो ज़्यादा देर तक रखने से उनकी इफ़ेक्टिवनेस कम हो जाती है। इसलिए जब भी आप कोई फ्रूट बेस्ड क्रीम या पैक यूज़ करते हैं तो कोशिश कीजिए कि उसको जितना ज़्यादा हो सके फ्रेश बनाएं और फ्रेश ही यूज़ करें। तो ये तो थी आज की रेमेडी। आपको ये वीडियो कैसा लगा, ये रेमेडी कैसी लगी, ये मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिए, उन्हें व्हाट्सएप पर भेजिए, फेसबुक पर शेयर कीजिए, जिससे कि वो भी इसको देख पाएँ और उससे फ़ायदा ले पाएँ। और अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि जैसे ही मैं कोई अच्छी रेमेडी आप सभी के साथ शेयर करूं आप उसे देख पाएँ और उससे फ़ायदा ले पाएँ। मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में इसी तरह की किसी अच्छी रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।